Hello, hi, good morning, good morning, क्या हाल है? वेलकम पीपल। तो आइए, स्वागत है आप सबका इस चैनल पर, वेलकम टू लैब। और हम और आप शुरू कर रहे हैं करंट अफेयर्स और बेहतरीन हालत हमारी बहुत बढ़िया है, एकदम स्वेटी स्वेटी, क्योंकि पंखा नहीं है, <laughs> इलेक्ट्रिसिटी जो है वो जा चुकी है यार, लाइट इश्यूज, तो इसीलिए हमको आने में दो चार मिनट एक्स्ट्रा समय लग गया, क्योंकि हम सोच रहे थे यार लाइट तो है नहीं, बोर्ड तो ऑन होगा नहीं। फिर एकदम से याद आया, एक मिनट यार, ये लैपटॉप किस दिन काम आएगा, आखिरकार <laughs> लैपटॉप भी तो खरीदा हुआ है, इससे भी तो काम हो जाएगा। तो फिर फाइनली अपने को याद आ गया, हाँ यार ये बात तो सही है यार, लैपटॉप पे भी तो काम हो सकता है। चलिए फिर शुरू करें। सब एकदम बढ़िया से प्रॉपर एनर्जी के साथ में उठ गए। लाइट जाने का ना, लाइट ना आने का, पावर हटने का ना एक बहुत बढ़िया, अ, एक, अ, चीज भी है यार, कि फर्क ही नहीं पड़ता <laughs> कि आप एक्टिव हैं या इनएक्टिव हैं, आप अपने आप एक्टिव हो जाएंगे। गर्मी आपको अपने आप एक्टिव कर देगी। चलिए, मेरे लिए ना सबसे बड़ा आविष्कार दुनिया में वो होगा जिस दिन इन्वर्टर से चलने वाले एसी बन जाएंगे, उस दिन मेरे लिए दुनिया का सबसे बड़ा आविष्कार होगा। उसको तो मैं पर्सनली जा करके, पर्सनली जा करके बढ़िया रिवॉर्ड दे करके आऊंगा जिस दिन किसी ने इन्वर्टर से चलने वाले एसी बना दिए। आइए चलिए, तैयार है सब लोग? बढ़िया से शुरू करें हम लोग। चलो फिर लेट्स गेट स्टार्टेड। आइए, ठीक है, ओके। सही बात है भाई, बिजली को इतना भी ना याद करें, पता चला आ ही गई तो क्या होगा, <laughs> फिर कहेंगे नहीं चाहिए नहीं चाहिए। ऐसे थोड़ी ना, ये मतलब थोड़ी ना था कि मतलब बुलाया है तो आ ही जाएंगी आप। ये भी सही बात है, पॉइंट टू बी नोटेड है। चलिए अच्छा, तो फिर हम और आप मिल करके शुरू करते हैं। पहले तो एक बहुत बढ़िया लेवल का तेज आग, मतलब रैपिड फायर राउंड। ये रैपिड फायर राउंड क्या है यार, ये हमारा कल का रिवीजन होगा, ये हमारा this will be our revision, ठीक है। और पहले रिवीजन करेंगे और उसके बाद में देखेंगे कि भाई क्या कहानी है क्या नहीं है। थोड़ा सा और साइड हो जाए, छोटे हो जाए हम थोड़े से। एक हम हैं जो आपको बड़ा करने पे तुले रहते हैं और एक आप हैं, तो छोटे हो जाइए थोड़े, हम्म, आ नहीं रहा, मज़ा नहीं आ रही, थोड़ा छोटे हो जाओ, क्या बताएं है। इसीलिए कृष्ण जी पहले बोल गए थे, एक ऐसा कलयुग आएगा जिस समय व्यक्ति पूछेगा नहीं, करने वाले को नहीं पूछेगा। देखिए अच्छा, तो ये हमारे आपसे मिलने की सारणी जो है, समय सारणी कुछ इस प्रकार है। इस इस टाइम पर हम लोग मिलते हैं। एक बार कलर उठा लिया जाए, पीला, हाँ जी बात। देखिए तो हम सुबह सुबह छः बजे पहले आपके घर पे दस्तक देते हैं, उसके बाद में साढ़े सात बजे फिर से हम लोग मिलते हैं अभ्यास सीरीज में। और जिसने जिसने अभ्यास सीरीज में ना एनरोल किया हो कर लेना बिल्कुल। अब आपको कतई लिखा हुआ इनविटेशन चाहिए, आप तभी एनरोल करेंगे। सुनिए, ठीक साढ़े सात बजे अभ्यास सीरीज होती है। ये एक Practice Series है which is a very very important practice series. यहाँ पर हम स्पीड Practice सीखते हैं, एग्जाम में कैसे हम चीज़ों को अटेम्प्ट करेंगे, इसके ऊपर हमारा यहाँ पर खासा ध्यान होता है। ठीक है, तो जिनका भी, जिन लोगों ने भी एनरोल नहीं किया हुआ है वो एनरोल कर लेंगे। अब इसका link कहाँ है? आज का तो link इसका डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है क्या? देखिए ज़रा, नहीं पड़ा होगा तो कोई बात नहीं, हम आपको दे देंगे। और उसके बाद में साढ़े नौ बजे रात में हम लोग मुलाकात करते हैं। तो ये nine thirty P M at night वाली क्लास हो जाती है। ये इसको हटा दीजिए अभी। देख रहे हैं डिज़ाइनर की तंगी, देख रहे हैं आप डिज़ाइनर की तंगी देखिए कि अभी तक साढ़े आठ वाली क्लास को हम अपनी स्लाइड से नहीं हटा पाए हैं। इसको बोलते हैं डिज़ाइनर की तंगी। कितने तंगी में काम चल रहा है ये आपको देख के समझ आ गया होगा। अब अब एक सेकेंड रुकना बस, हम जल्दी से ज़रा ना क्लास को पहले पिन कर दें और फिर हम लोग आगे ये कहानी करें। ठीक, लो जी, तो ये हमने आपकी क्लास को कर दिया है यहाँ पर पिन। लो भाई, ये आ गया, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, आहा, तो ये और ये। हाँ, जो लोग पहली बार इस क्लास को सुन रहे हैं तो आप, और आप इस अभ्यास में पार्ट लेना चाह रहे हैं तो आपको एक, अ, फ्री एक वो डालना होगा, एक कोड डालना होता है, वो है एल ए बी lab, तब आप एक्सेस कर पाओगे। ठीक, शुरू करें। अच्छा आइए, तो चलिए हम लोग करते हैं आज की मनोरम बातें। और मुझे ये बताइए जल्दी से कि यूनेक्टैड जो है इसने भारत को एफडीआई में कितनी रैंक दी है? यूनेक्टैड जो है United Nation Conference on Trade and Development, और एकदम बिल्कुल कतई वो होता ना यार, क्या लंगोटी छोड़ भागना, ये एक फ्रेज है, लंगोट छोड़ भागना माने बहुत तेजी से भागना। तो आप बिल्कुल लंगोट छोड़ स्पीड के ऊपर आंसर दीजिएगा कि यूनेक्टैड की जो रिपोर्ट है उसमें भारत में एफडीआई के टर्म्स में कि भारत में एफडीआई कितना है, उस परिप्रेक्ष्य में बताइएगा कि किस रैंक पर हम आते हैं। टेंशन ना लीजिएगा, आप अभी कहेंगे सर दिख नहीं रहा पीछे का, हम अपने आप को एडजस्ट करते रहेंगे, हाँ आपके अपने आप को छोटा बड़ा करते रहेंगे, इसलिए आप बिल्कुल बेफिक्र रहिएगा, बस आप आंसर देते रहिएगा स्पीड में अच्छे से। हाँ शाबाश, ठीक है। तो यूनेक्टैड की जो बात करी जाएगी तो यहां पर हमारे पास में सातवीं रैंक है भारत की, बहुत बढ़िया बात है, बिल्कुल सही, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, आपका जवाब एकदम पूरी तरीके से सही है। चलिए दूसरी चीज मैं अब यहां से पूछ रहा हूं, देखिए हेडक्वार्टर्स यूनेक्टैड के कहां पर है, पेरिस में है या जेनेवा में है? पेरिस में है या फिर जेनेवा में है? हेडक्वार्टर्स ऑफ यूनेक्टैड की अगर मैं बात करूं, ये तो चलिए सेवेंथ आ जाएगा, कलर मैं लाल लगा लूं अब, आओ ये हो गया मेरा लाल रंग सेवन। अब बताइए कहां पर है, पेरिस में आता है, जेनीवा में होता है, स्विट्जरलैंड में होता है, कहां होता है? अरे भाई स्विट्जरलैंड की कैपिटल कहां पर? ये बेसिकली स्विट्जरलैंड के जेनीवा शहर में होता है, स्विट्जरलैंड के जेनीवा शहर में होता है। अच्छा, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट भी कौन रिलीज करता है साहब? यही रिलीज करते हैं, यूनेक्टैड है, यही वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट भी रिलीज करते हैं, और यही एफडीआई रिपोर्ट और ग्लोबल इकोनॉमी रिपोर्ट, ये रिपोर्ट जो है इन्हीं के द्वारा रिलीज करी जाती है।
चलो नेक्स्ट कहानी के ऊपर बात करेंगे हम लोग। बताइए वर्ल्ड ब्लड डोनर डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? शाबाश, थोड़ा सा और फास्ट करो, मतलब जब तक कमेंट मेरे को दिखाई पड़ते रहते हैं ना तब तक मेरे को फील नहीं आती, तब तक लगता है कि अभी सब लोग जगे नहीं है। आपने बताना है उस स्पीड पे कि कमेंट मेरे को दिखाई ही ना पड़े। सोचो आप कह रहे हैं सर अच्छा आपको ऐसा करना ना कमेंट आपको दिखाई ना पड़े, ऐसा करते हैं <laughs> कमेंट करते ही नहीं है, तो आपकी जो इच्छा है ना कि कमेंट आपको दिखे ही ना, ऐसा हो जाए, मतलब आप इतनी तेज करें कि इतनी सामने से मेरे मूव करेगी कमेंट ना दिखे। चलिए, तो world blood donor day celebrate करा जाता है किस दिन? यार वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हम सेलिब्रेट करते हैं हर वर्ष। किस दिन सेलिब्रेट करेंगे? We celebrate it every day on fourteen of June. किसके जन्म दिवस पे हम इसको सेलिब्रेट करते हैं? हाँ जी शाबाश, किसके जन्म दिवस पर हम वर्ल्ड ब्लड डोनर डे को सेलिब्रेट करते हैं हर वर्ष? कार्ल लैंडस्टीनर। आप शॉर्ट में बोल दिया करिए, आप केएल बोल दो, बस ये दिखा दिया करो कि हाँ आपको आता है। तो कार्ल लैंडस्टीनर के, अब जब अगर नहीं आता है ना तो भी लिखो, अब अब आंसर पता चल गया, अब आप लिखिए कार्ल लैंडस्टीनर, के एल, कार्ल लैंडस्टीनर के जन्म दिवस पर हम इसको सेलिब्रेट करते हैं प्रत्येक वर्ष। कार्ल लैंडस्टीनर लिखा, शाबाश यार, बहुत बढ़िया, बर्थडे ऑफ कार्ल लैंडस्टीनर पे हम सेलिब्रेट करते हैं, बहुत अच्छी बात है। फिर एक और चीज देख रहे हैं, हु डिस्कवर्ड दी, ये कार्ल लैंडस्टीनर कौन थे? ये वही व्यक्ति थे जिन्होंने ए, बी और ओ ब्लड ग्रुप खोजा था, तो ये हो जाएंगे कार्ल लैंडस्टीनर। फिर हेडक्वार्टर्स ऑफ एफएटीएफ की बात करें, एफएटीएफ की बात करने से पहले आप मुझे ये बताइएगा कि इसमें टी का मतलब क्या है, एफएटीएफ में टी का मतलब क्या है? अगर मैं एफएटीएफ की बात कर रहा हूं तो आपको मेरे को यह बताना है कि इस एफएटीएफ में टी का अर्थ क्या है। एफ और ए का मतलब बता देता हूं, फाइनेंशियल एक्शन। अब टी का फुल फॉर्म आपने बताना, इट इज टास्क. तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स होता है। इसका हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? एफएटीएफ का हेडक्वार्टर लोकेटेड है किस जगह पर? इट इज इन पेरिस में लोकेटेड है। पेरिस में लोकेटेड है एफएटीएफ का हेडक्वार्टर, ठीक है। खाली इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें मैं पूछूंगा, ठीक है। एफएटीएफ का हेडक्वार्टर पेरिस में। चलिए, कितने मेंबर कंट्रीज है? 39, कोई बात नहीं, बढ़िया। अब यहां पर आ जाइए, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट, ब्लैक लिस्ट इशू करती है? यार बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज है, कनेक्ट करूंगा। देखो एफएटीएफ ही ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट इशू करती है जो लोग टेरर फंडिंग में होते हैं, जो थोड़ा सा कम होते हैं उनको ग्रे लिस्ट, और जो बिल्कुल प्रकांड तरीके से बोलते हैं हम तो फंडिंग करेंगे टेरर को, टेरर ऑर्गेनाइजेशन, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को, तो उनको ब्लैक लिस्ट में डालती है। तो साहब ब्लैक लिस्ट में एक कंट्री है जिसका नाम है ईरान, ठीक है। ईरान हो गया, नॉर्थ कोरिया हो गया। अब समझिएगा, अपने काम के लिए आपने बचपन में एक बात सुनी होगी कि वक्त पड़ने पर किसी को भी पिताजी बनाना पड़ता है, है ना। वक्त पड़ने पर किसी को, किसी पर्टिकुलर एक, अ, जानवरी स्पीशीज को पिताजी बनाना पड़ता है। <laughs> मेरे फादर साहब अभी घर पे हैं, इसलिए मैं खुल के नहीं बोल सकता हूँ अभी। देखिए, तो मतलब उन्हें लगेगा पता नहीं क्या बात हो रही है। तो देखिए अभी क्या है, ईरान जो है वो ब्लैकलिस्ट में है, और आज ही आप ईरान की न्यूज पढ़ेंगे, भारत सबसे ज्यादा तेल पता है किससे खरीदता है? पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा तेल किससे खरीदता है? हम पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा तेल ईरान से खरीदते हैं। अब एक बात बताइए, हम पैसा देते हैं ईरान को और ईरान करता है टेरर फंडिंग। आप बात समझ रहे हैं? इंडिया पैसा देता है ईरान को और एफएटीएफ कहता है कि ईरान पैसा भेजता है टेररिस्ट को फंड करने के लिए, बट फिर भी हम पैसा देते हैं ईरान को। तो पैसा एंड अप कहां पर हो रहा है, ये सोचने की बात है, राइट? तो एफएटी, लेकिन हमारे लिए मजबूरी क्या है कि भाई हमको तेल सस्ता पड़ता है वहां से, तो हमारे लिए वहां से तेल लेना मजबूरी है। नहीं तो जो अब जब सस्ता डीजल लेकर के हमारा 110 रेट चला गया है, तो सोचिए अगर हम महंगा लेंगे तो कहाँ चला जाएगा रेट हमारा। तो यहां पर यह है कि ना चाहते हुए भी कुछ काम करने पड़ते हैं। अच्छा, संत तुकाराम महाराज टेम्पल कहां पर इनॉग्रेट करा गया है? बोलिएगा, संत तुकाराम महाराज टेम्पल किस जगह पर इनॉग्रेट करा गया है, किस राज्य में इनॉग्रेट करा गया है? तो बेसिकली यहां पर यह करा गया है, पुणे में इनॉग्रेशन हुआ है इसका, संत तुकाराम टेम्पल का। आंसर लिख लेंगे यहां पर जल्दी से, ये यहां पर हो जाएगा आपका संत तुकाराम किस जगह पर, पुणे में हुआ है। वारकरी सेक्ट के फाउंडर कौन थे? बता चुका हूं आपको, संत तुकाराम। संत तुकाराम इसके फाउंडर भी हो जाएंगे वारकरी सेक्ट के। फिर अच्छा जल्दी बताइए, बताइए अच्छा अभी फिफ्थ कॉन्टिनेंट वर्ल्ड का इन टर्म्स ऑफ एरिया कौन सा है? Come on everyone, I want answers from everyone. जब सारे लोग करते हो ना तो अलग ही लेवल का, अलग ही लेवल की फील आती है। तो फिफ्थ कॉन्टिनेंट, हम लोग अभी कल का रिविजन कर रहे हैं, हम लोगों ने ये न्यूज़ कल पढ़ी थी, हम लोग स्टार्टिंग के पाँच सात मिनट कल का रिवीजन करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो fifth continent in the world in terms of area कौन सा है? भाई बिल्कुल सही बात है, हमारा जवाब आ जाएगा अंटार्कटिका है। फिर मैं आपसे कहूं, who was the first Indian to reach the continent of Antarctica? Bharat से अंटार्कटिका पहुंचने वाले पहले व्यक्ति का नाम क्या है? लेफ्टिनेंट रामचरण। आज देखिए लेफ्टिनेंट वाली भी एक न्यूज आएगी, लेफ्टिनेंट रामचरण, ये न्यूज आ जाएगी। फिर कौन से स्टेट ने खेलो इंडिया गेम कहां हुए हैं और किसने जीते हैं मैक्सिमम नंबर ऑफ मेडल्स, दोनों का ही आंसर एक ही राज्य है और आंसर क्या आ जाएगा? दोनों का ही आंसर एक ही राज्य है। और आप बताइए कि मेरे पास में क्या आंसर आएगा? शाबाश, दोनों का ही आंसर एक ही राज्य है। The answer is brilliant, the answer for this is Haryana. Haryana में ही मैक्सिमम मेडल्स भी गए हैं और हरियाणा ने ही इस साल का खेलो इंडिया यूथ गेम्स को ऑर्गेनाइज भी कराया था। शाबाश, बहुत बढ़िया बात है। चलिए अब आपने हमारे दर्शन कर लिए अच्छे से, अब हम ऐसा गायब हो जाते हैं और अब हम आपको पीछे से पूरा बैकग्राउंड स्कोर सुनाते रहते हैं, ठीक है। आइए चलिए चलते हैं बैकग्राउंड कहानियों पे। तो आज देखिए सबसे पहले क्या हो रहा है, आपको इतनी पूरी कहानी नहीं पढ़नी, आपको खाली ये देखना है, फिर आपको मैं समझाऊंगा पूरा। देखिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने Gandhi King scholarly exchange initiative launch किया है। अब जब आपको पढ़ना है नहीं तो मैं ऐसा क्यों ना करूं, मैं दिखी क्यों ना जाऊं, है ना। जब आपको पढ़ना थोड़ी ना है यहाँ पर, मैं ही खुद ही मुझी को बताना है। तो देखो कहानी कुछ ऐसी है, यूनाइटेड स्टेट्स ने Gandhi King scholarly exchange initiative launch किया है। इसका मतलब क्या होता है गांधी किंग स्कॉलरली इनिशिएटिव? यार देखो इसका सिंपल सा मतलब यह है कि उन्होंने अपने वहां पर, आपको याद है कल मैंने एक बात आपको बताई थी परसों कि हम लोग जब स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम हमारे वहां नहीं होता है, मालूम है ना आपको, बहुत कम हमारे वहां स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम होता है। तो ये बेसिकली क्या है, इसका मेन एम क्या है कि इंडिया और यूएस के जो इमर्जिंग यंग सिविक लीडर्स हैं, यंग सिविक लीडर्स का मतलब समझ रहे हैं, जैसे मान लीजिए 20 यंग सिविक लीडर्स, जैसे जो बिल्कुल यंगस्टर्स हैं, जैसे आपको याद होगा कई बार पिछले के पिछले साल अगर आप ध्यान हो आपको, आज से दो साल पहले कन्हैया कुमार, उमर खालिद, ये लोग काफी ज्यादा फोकस में आए थे। क्यों? क्योंकि ये कुछ चीजों की बातें कर रहे थे जो कि दुनिया ने शायद उसको पसंद किया था, कुछ लोगों ने पसंद किया था, कुछ लोगों ने पसंद नहीं किया था। देखिए, लव हिम और हेट हिम, मतलब but you can't ignore him वाली कहानी है। हम जानते हैं कौन है कन्हैया कुमार, हम जानते हैं कौन है उमर खालिद, ठीक, आजकल तो खैर जेल में है। तो अभी उस केस में इसी तरीके से जो यंग लीडर्स होते हैं या यंग जो एक्टिविस्ट होते हैं जो कि ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, सिविल राइट्स की बात करते हैं, फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं, इंडिया से ऐसे लोग और यूएस से ऐसे लोग, यूएस में भी राइट्स को लेकर, क्योंकि हमने पूरा पूरा फंडामेंटल राइट हमने लिया ही यूएसए से है, है ना। तो इनको साथ में लाने के लिए ये एक प्रोग्राम आया है, Gandhi King scholarly exchange initiative, ताकि वो हमारे लीडर्स, छोटे यंग जो लीडर्स कह लें या एक्टिविस्ट कह लें, वो यूएस जाएँ, यूएस वाले यहां आए और हम एक बेहतर एक दूसरे के कल्चर को समझ पाए और थोड़ा और, अभी वैसे भी सरकार परेशान रहती है इस तरीके के जो ये सब आंदोलन चला करते हैं, तो अब थोड़ा सा और ये चीजें और बढ़ पाए, तो इसके लिए ये कहानी करी गई है। तो इसको किसने लॉन्च कराया? भाई यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने किया है। आपने गांधी का नाम तो आपको समझ में आ रहा होगा कि गांधी का मतलब क्या है, महात्मा गांधी हमारे, लेकिन किंग का मतलब क्या है यार, ये कौन है? तो दोस्त ये है मार्टिन लूथर किंग। ये मार्टिन लूथर किंग क्यों फेमस है? देखिए आपको याद होगा गांधी जी ने एक आंदोलन किया था। बताइए गांधी जी ने सबसे पहला सत्याग्रह कहां पर किया था? आपको याद होगा, चाहे चंपारण बिहार हो, चंपारण से होते हुए चंपारण में हो गया, अहमदाबाद मिल एसोसिएशन, खेड़ा सत्याग्रह, इस टाइप में कई सारे खेड़ा सत्याग्रह किए थे। लेकिन एक बहुत बड़ा आंदोलन इन्होंने किया था, वो क्या था? 1920 का non cooperation movement. Non cooperation movement जितना बड़ा मूवमेंट पूरी दुनिया ने कभी नहीं देखा था कि एक व्यक्ति इतना बड़ा मूवमेंट खड़ा कर दे, सिर्फ एक व्यक्ति। 1920 में यह मूवमेंट हुआ। तो मार्टिन लूथर किंग को जब इस मूवमेंट के बारे में पता चला, उनको लगा यार एक व्यक्ति इतना कुछ कर सकता है। तो यहीं से प्रेरित होकर के इन्होंने अमेरिका में क्या शुरू किया, अपार्थीड के अगेंस्ट इन्होंने भी एक मास मूवमेंट शुरू किया। अपार्थीड क्या होता है? रंग भेद। फॉर एग्जाम्पल वहां यूएस में क्या होता था, देखिए हर जगह पर, जैसे हमारे वहां क्या होता था ना कि भाई ये हरिजन है, ये हरिजन है, हरिजन माने ये दलित वर्ग का व्यक्ति है, इसको ये जो सवर्ण वर्ग के व्यक्ति है उनके संग बैठ नहीं सकता है, उनके संग पानी नहीं पी सकता है। इसी तरीके से वहां क्या होता था यूएसए में, जो लोग डार्क होते थे, जो लोग काले होते थे, उनको कोई राइट्स नहीं होते थे। आप स्कूल में नहीं पढ़ सकते हैं, आप उस जगह जमीन नहीं ले सकते हैं जिस जगह पर गोरे लोग जमीन ले रहे हैं, तो उसको अपार्थीड या रंग भेद बोलते हैं। तो इन्होंने गांधी जी से प्रेरित होकर के अपने वहां पर एक बहुत बड़ा आंदोलन किया था। इसीलिए इसी का कारण यह भी है कि मार्टिन लूथर किंग को अमेरिकन गांधी भी बोला जाता है। अब ये एक सवाल आ गया इस बार के लिए 100%। इस बार एक प्रश्न आएगा, बताइए किसको अमेरिकन गांधी बोला जाता है। फिर मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स पेपर खत्म होते ही दौड़ते हुए आएँगे, अरे सर आपने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ाई नहीं, और आपको पता है वर्ल्ड हिस्ट्री से सवाल आया था, यूएस हिस्ट्री से भी सवाल आया था, और आपने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ाई नहीं, आप कह रहे थे वर्ल्ड हिस्ट्री से सवाल नहीं आते, सिर्फ इंडियन हिस्ट्री पूछता है। अरे भाई हम पहले से आपको इसीलिए बता दे रहे हैं, it is not world history, it is the current affairs. और ये सवाल 100% आएगा इस बार कि बताइए अमेरिकन गांधी किसको कहा जाता है। तो मैंने आपको बता दिया, इन्होंने जॉर्जिया में एक प्रोटेस्ट लॉन्च किया था, वो अपार्थीड रंग भेद के अगेंस्ट किया था, इसीलिए इनको अमेरिकन गांधी बोलते हैं, क्योंकि ये गांधी जी से इंस्पायर थे। और ये करंट अफेयर्स की न्यूज है, ये वर्ल्ड, वर्ल्ड हिस्ट्री की न्यूज नहीं है। ये क्लियर हो गया बढ़िया से, अच्छे से, कोई डाउट नहीं ना? शाबाश। आइए तो हम और आप मिलके चलते हैं अब आगे। यहां तक की बात एकदम क्लियर हो गया। हाँ, आज भी चल रहा है यूएस में, तो आज भी यहाँ भी आपको क्या लगता है, आपको लगता है कि, अ, यहाँ पर, अ, पूरी तरीके से जो ड-, ड-, अ, दलित वर्ग के साथ में जितना भी डिस्क्रिमिनेशन है खत्म हो चुका है? तो नहीं, बिल्कुल नहीं, अभी भी चल रहा है। हाँ, कम हुआ है, प्रयासों से कम हुआ है। आइए देखिए, इन्हें अमेरिका's गांधी भी कहा जाता है। तो आइए जरा सवाल सवाल खेला जाए अभी। आइए, तो in which country Gandhi King scholarly exchange initiative has been launched? किस देश में गांधी किंग स्कॉलरली एक्सचेंज पहल की शुरुआत करी गई है? आंसर्स देंगे जरा। तो ये साउथ अफ्रीका है, यूएस है, यूके है या फिर ऑस्ट्रेलिया है? देखिए तो आंसर आ जाएगा मेरा यूनाइटेड स्टेट्स। अच्छा, यूनाइटेड स्टेट्स में कितने राज्य हैं? यूनाइटेड स्टेट्स कैसे बना था पता है? देखिए यहां पर भी ब्रिटिशर्स, अंग्रेज यहां पर भी रूल किया करते थे, और उसके बाद में क्या हुआ, इन सारे ये इन इंडिविजुअल राज्य हुआ करते थे। नॉर्थ अमेरिका सिर्फ एक कॉन्टिनेंट होता था, वहां पर जैसे हमारे वहां इंडिविजुअल प्रिंसली स्टेट्स होते थे ना, बिल्कुल वैसा ही नॉर्थ अमेरिका में भी प्रिंसली स्टेट्स होते थे। इन सबके ऊपर अंग्रेज राज करते थे। तो जब इन लोगों ने एक साथ अमेरिकन रिवॉल्यूशन एक साथ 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 में आए और 4 साल में अंग्रेजों को भगा दिया। यानी देखिए किसी भी चीज को रिवॉल्यूशन कब बोलते हैं, जब कोई चीज थोड़े से कारक थोड़े से समय के लिए हो लेकिन उसका इंपैक्ट बहुत लंबे समय के लिए हो, इसीलिए उसको बोलते हैं रिवॉल्यूशन। इंडियन इंडिपेंडेंस को कभी भी रिवॉल्यूशन नहीं बोलते। क्यों? क्योंकि हमने आजादी के लिए अपनी लड़ाई शुरू करी थी। आप मोटा-मोटा मान लें कि हमने कांग्रेस के बनने पर भी अगर शुरू करी थी तो 1885 से शुरू करी थी, और 1947 में यानी मोटा-मोटा हमको 64 इयर्स लग गए हमको आजादी लेने में। उसके पहले 1700 से ही क्या हुआ, बैटल ऑफ प्लासी वगैरह शुरू हो गया था। तो देखा जाए मोटा-मोटा 100 साल हमने आजादी की लड़ाई लड़ी है, इतना समय तो हमको आजाद हुए नहीं हुआ है। इसीलिए इंडियन इंडिपेंडेंस कोई रिवॉल्यूशन नहीं है। जबकि अमेरिकन इंडिपेंडेंस में क्या है, 4 साल का युद्ध हुआ था, अमेरिकन रिवॉल्यूशन जिसको बोलते हैं, 4 साल का युद्ध हुआ था। 4 साल में इन्होंने अंग्रेजों को उखाड़ फेंका था और उसके बाद में इन्होंने रियलाइज किया था कि यार हमको साथ में आने की जरूरत है, हमको एका की जरूरत है। तो इनके वहां कोई वल्लभ भाई पटेल नहीं हुए थे, ये अपने आप ये लोग साथ में आए थे और 50 स्टेट साथ में आए थे, क्योंकि 50 स्टेट्स ने साथ में आकर के एक अग्रीमेंट किया, इसीलिए इसको बोला गया the United States of America. समझ आ गया? तो there are total 50 states in United States of America. कुल मिला के 50 राज्य होते हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। मुझे उम्मीद है कि आपको बात अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। ठीक है यार, आपको बढ़िया स्वेट लाइंस दिखाई पड़ रही हैं। कतई होता है ना कि आप ये जो पढ़ाई है, ये जो काम है, इसको तप के समान करो। तो मैंने इसको ना, मेरी लाइफ ने ना थोड़ा इसको क्वाइट लिटरली, मैंने और मैंने शहर के बिजली विभाग ने इस we took it quite literally, और उन्होंने सोचा कि यार तप के मेहनत करनी चाहिए। मैं बोलता भी था ना डेली आपसे सुबह सुबह, यार एकदम तप के मेहनत करनी है। तो उन्होंने सोचा यार ऐसा क्यों नहीं करते हैं, इनको फ्राई ही कर देते हैं। तो इन्होंने रात में 3 बजे से ही बिजली काट ली। अब यहाँ पर वो मुझे तपा के मेहनत करवा रहे हैं। शाबाश, देख रहे हैं, इस लेवल का बिजली विभाग होना चाहिए आपके शहर का, जो कि अगर आपकी इच्छा हो कि आपको तप के मेहनत करे तो बिजली काट ले और आप पसीने में नहा करके आप क्लास लें, ताकि आप तप के क्लास ले रहे हैं। आइए शाबाश, यही तो होता है, टैलेंट लोगों की निशानी यही है। आइए आगे बढ़ रहे हैं, अगला सवाल देख रहे हैं, अग्निपथ स्कीम। भाई साहब ये बहुत बढ़िया स्कीम आई यार। इसके तहत ना एक से एक बेहतरीन चीजें हो रही है यार, बहुत अच्छी चीजें। मतलब मुझे पर्सनली अगर आप मुझसे पूछे ना तो मुझे बड़ा अच्छा लगा यार इसमें। देखो <laughs> देखिए कहानी कुछ इस तरीके की है यार यहाँ पर कि अग्निपथ स्कीम में अब 17 से लेके 21 साल तक के जो लोग हैं, अग्निपथ स्कीम में क्या करा जा रहा है, ये इनिशिएटिव बेसिकली क्या है और किन किन कौन कौन लोग इसके लिए एलिजिबल होंगे। साढ़े सत्रह साल से लेकर के 21 साल तक के जो युवा हैं, आप में से कितने लोग हैं जरा ये बताइए जरा कि आप में से कितने लोग हैं कि साढ़े सत्रह से लेकर 21 साल तक के लोग हैं, बताइए। देखिए साढ़े सत्रह से लेके इक्कीस साल तक के लोग अब अग्निपथ स्कीम के थ्रू वो डिफेंस सर्विसेज में जा सकते हैं। अब जो नॉर्मल चैनल होता है ना, जो सिपाही भर्ती होती है, अब उसको बंद कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि देखिए बहुत बड़ी चीज, आपको एक चीज सिंपल सी बताता हूं यार। वो अगर हमने सिपाही भर्ती जो होती है, अब सिपाही तो भर्ती हो गई, लेकिन अब समझिए वॉर ऐसा तो है नहीं है ना कि हर समय वॉर होते रहते हैं। देखिए आप अगर कभी आप बंदूक रखते हैं ना अपने पास में, तो बंदूक या जो आप, अ, गोली बंदूक रखते हैं वो इसलिए नहीं होती कि आपको चलानी है, वो बेसिकली इसलिए होती है कि आपको दिखानी है। माने उसका रखना भी दुनिया में डर बनाने के लिए काफी है। इसीलिए आपको एक बड़ी फौज आपको मेंटेन करके रखनी होती है, लेकिन शायद ही आपको कई सालों में आपको उसको इस्तेमाल करने की जरूरत पड़े। लेकिन अब समझिए अगर आपने एक लार्ज स्टैंडिंग आर्मी रखी है, इसी से मुझे याद आया, मुझसे किसी स्टूडेंट ने चार छह दिन पहले कमेंट सेक्शन में पूछा था स्टैंडिंग आर्मी क्या होता है। I am so sorry, मैं दिमाग से उतर गया आपको बताना, आज बता देता हूं। अभी वर्ड बोला तो याद आया कि एक कमेंट आया था ऐसा कुछ। तो देखिए लार्ज स्टैंडिंग, लार्ज मतलब बहुत बड़ा, स्टैंडिंग आर्मी का मतलब ये होता है कि यार उस समय वो आर्मी, ये नहीं कि वहाँ खड़ी हुई है, वो आर्मी आप परमानेंटली मेंटेन कर रहे हैं। माने ऐसा नहीं कि आपने वॉर नहीं हो रहा जाओ छुट्टी पे जाओ, बाद में जब वॉर होगा तो बुला लेंगे, नहीं, आप उनको पूरा प्रॉपर सैलरी दे रहे हो, जब वॉर नहीं भी है तब भी आप उनको प्रॉपर सैलरी वगैरह सब दे रहे हो। इसी को बोलते हैं यार large standing army. Clear? So इतना लार्ज स्टैंडिंग आर्मी को अगर आप, अ, सालों साल अगर आपको सैलरी से लेकर सब कुछ देना है तो आपके पास में बहुत बड़ा, आपके बजट के ऊपर बहुत बड़ा कंस्ट्रेंट आ जाता है, एक बहुत बड़ा पैसा आपको सैलरी पेंशन में देना पड़ता है। इवन आफ्टर द जॉब आपको पेंशन देनी पड़ती है, वो भी बहुत हैवी हो जाती है। तो क्योंकि आपको पता है भारतीय सेना लगभग लगभग 3 से 4 लाख 5 लाख लोग तो खाली भारतीय सेना में है, तो इतने सारे लोगों को फिर सैलरी भी देना बड़ी बात है। तो अब अग्निपथ स्कीम के थ्रू क्या कर दिया गया है यहां पर, अब आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, अगर जितने भी युवाओं को अगर मिलिट्री लाइफ का अनुभव करना है, अनुभव क्या करना है बेसिकली समझ लीजिए एक रिक्रूटमेंट स्कीम है कि जितने भी सोल्जर्स अब लिए जाएंगे वो इसी स्कीम के तहत लिए जाएंगे। और इसका नाम ये कहा जा रहा है कि अनुभव करना है, बेसिकली इजराइल में भी ये स्कीम चलती थी, वहां छह साल की, छह महीने के लिए थी, यहाँ 4 साल के लिए है और बहुत अच्छी बात है। तो उनका नाम अग्निवीर होगा जो लोग जाएंगे। तो अब ये लोग वहां जाएंगे, अपनी सर्विसेज देंगे, और अगर मान लीजिए कोई एग्जाम्पलरी होता है कि बहुत ही बढ़िया सर्विस है तो उसको लॉन्ग सर्विस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, यानी उसको 4 साल से और ज्यादा परमानेंटली आर्मी में इंडक्ट कर लिया जाएगा। जिनका एवरेज सर्विसेज थी या जैसी उम्मीद थी वैसी सर्विसेज है तो उनको 4 साल बाद छुट्टी दे दी जाएगी। इसके लिए सैलरी बहुत अच्छी है। सैलरी मैं आपको बताता हूं 4.76 लाख रुपीस पर ईयर। ये तो आपकी फर्स्ट ईयर की सैलरी है, खाली पहले ही साल आपको 4.76 लाख रुपए मिलेगा। इसके बाद आप समझिए फिर तो हर साल साल दर साल सैलरी बढ़ेगी, और 4 साल के बाद जब आप वहां से रिटायर होंगे ना, तो आपको पता है एक तो एक्स सर्विसमैन का यार आप भारतीय सेना को या भारतीय फौज को आप सर्व करके आ रहे हैं, ये अपने आप में किसी बहुत बड़ी अचीवमेंट से कम नहीं है। बट उसके साथ भी अगर हम मॉनेटरी बेनिफिट भी देखें तो 11,70,000 रुपए ये आपको फाइनल पैकेज मिलेगा। 11.70 लाख रुपीस ये आपको फाइनल पैकेज मिलेगा कि आपने जो सर्विस दी ना, ए वन टाइम सर्विस ग्रांट के रूप में दिया जाएगा या सर्विस फंड के रूप में 4 साल बाद आपको इतने रुपए दिए जाएंगे। अब आप जरा एक चीज सोच के देखो, 12 लाख रुपए यानी जब आप 21 साल के होंगे, मान लीजिए कोई 18 साल पे घुसा, 22 साल पे निकला, तो कुल मिला के चार चौक सोलह लाख, ये 16 और 11 लाख, 27 लाख रुपए इसने इस 4 साल में कमा लिए होंगे। यानी मोटा मोटा हम बात करें तो लगभग 7.5 लाख रुपए के आसपास कमा लिए होंगे, 7 लाख रुपए के आसपास कमा लिया होगा। तो अच्छी बात है, इसमें से 7 लाख और 8 लाख, 8 लाख 10 लाख भी खर्च करे तो भी 15 लाख रुपए आदमी सेविंग्स में रख करके बाहर निकलेगा आर्मी से, और वो नेशन को भी सर्व कर चुका होगा और वो सेल्फ इंडिपेंडेंट भी हो चुका होगा। दूसरा फायदा क्या है, सरकार के ऊपर कोई बड़ा बोझ नहीं पड़ेगा, क्योंकि 4 साल बाद वो व्यक्ति रिटायर हो चुका है, अब उसको लाइफ टाइम के लिए उसको सैलरी नहीं देनी, लाइफ टाइम के लिए उसको पेंशन नहीं देनी है। लोगों के लिए क्या करेंगे, लोगों के लिए करेंगे कि उनको जॉब्स में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स की भी सोच रहे हैं, अभी ये फाइनल नहीं हुआ है, शायद उनको एज एक्सटेंशन दे दें, कुछ उनको एक्स्ट्रा पॉइंटर्स दे दे, इस तरीके से इस अग्निपथ स्कीम को लाया जाएगा। इवन जो ऐसे एग्जाम थे एयरफोर्स के जो हो चुके थे, जहां रिजल्ट पेंडिंग था उनको भी सीज कर दिया। कल एक कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें बोला गया उनके रिजल्ट भी सीज कर दिए गए कि उनके रिजल्ट जो होंगे वो चाहे आए चाहे ना आए, उसका कोई मतलब नहीं है। अब जो भी एंट्री होगी वो अग्निपथ स्कीम से ही लिया जाएगा फ्रॉम येस्टरडे ऑनवर्ड्स। कल के बाद से सारी एंट्री अग्निपथ स्कीम द्वारा ही करी जाएगी। समझ आ गया आपको अग्निपथ स्कीम अच्छे से, कोई डाउट तो नहीं है। तो आप लोग भी जो भी चाहे आराम से इसमें अप्लाई कर सकता है, ये एक बहुत ही बढ़िया चीज है, राइट। आइए नेक्स्ट पर आते हैं। हाँ, एज रिलैक्सेशन भी होगा। लड़कियां जा सकती हैं क्या? नीरज वैष्णव, नाम से तो आपके नहीं लगता कि आपको आप महिला हैं, और अगर नहीं है तो फिर कहाँ परेशान है, पहले आप अपने लिए तो सोचिए। वैसे यार इसमें अभी तक इसके बारे में ऐसा कुछ युवा इसमें लिखा हुआ है, इसमें व्यक्ति तो नहीं लिखा हुआ, बट फिर भी मैं एक बार जरूर देखूंगा कि इसमें देखिए सोल्जर्स में वैसे महिलाओं की एंट्री अभी वैसे है तो नहीं, स्पेशल कॉप्स में है, स्पेशल कॉप्स में होता है, लेकिन सारे उसमें सारी विंग्स में तो नहीं है। तो रिसेंटली लॉन्च अग्निपथ स्कीम बताइए किस फील्ड से रिलेटेड है? फॉरेन सर्विस से, सोशल सर्विस से, मिलिट्री सर्विस से या फिर बैंकिंग सेक्टर से? सोचो बैंकिंग में बैंक पीओ की भर्ती हो रही है इससे, तो इनमें से किससे रिलेटेड है बताइएगा। आंसर्स मेरे पास में क्या आ जाएंगे? शाबाश, सही जा रहे हैं आप लोग काफी, बहुत बढ़िया। तो हमारे पास में आंसर आ जाएगा इसका, the correct answer will be, अरे यार बहुत, हाँ जी, फॉरेन सर्विस, सोशल सर्विस, भाई सीधी सी बात है, इट इज मिलिट्री। सारे लोग आंसर दो करो यार, आंसर सारे लोग दो, उससे क्या होगा ना, स्ट्रांग बनोगे आंसर देने से। ये आंसर नहीं है, ये कॉम्प्लान है। जितना ज्यादा आप करेंगे इसको, जितना ज्यादा देंगे, कंज्यूम करेंगे, उतना ज्यादा स्ट्रांग बनेंगे आप। आइए चलिए, तो from what age youth will be included in Agnipath scheme, किस उम्र से लेके किस उम्र तक के छात्रों को, बेसिकली यूथ को लिया जाएगा इस अग्निपथ स्कीम में? तो आंसर मेरे पास में क्या आएगा, साढ़े सत्रह साल से लेकर के इक्कीस साल तक में आएगा ये। आइए और आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। देखिए यहां से आपको एक बात बताता हूं, ऑयल एक्सपोर्ट्स की अगर मैं बात करूं तो देखिए भारत सबसे ज्यादा ऑयल किससे लेता है? ईरान से। अब आप सोचिए, एक तरफ ईरान एफएटीएफ की फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ब्लैकलिस्ट में है कि साहब ये टेररिस्ट को फंड करते हैं और, अ, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को फंड करते हैं, इसलिए ऐसा है इनको ब्लैकलिस्ट में डालो, पूरी दुनिया इनको पैसे लोन नहीं देगी इनको। और उधर क्या है, ईरान इंडिया का सबसे बड़ा सप्लायर है ऑयल का, नंबर वन पे आता है। और उधर उसके नंबर वन के बाद दूसरे नंबर पे कौन आता है? सऊदी। सऊदी आता है नंबर टू पे आता है ऑयल सप्लायर के लिए। अब लेकिन क्या हुआ, इधर पूरी दुनिया ने क्या किया, रशिया के ऊपर सैंक्शंस कर दिए। जब रशिया के ऊपर पूरी दुनिया ने सैंक्शन कर दिए कि हम इनसे ना ऑयल खरीदेंगे ना गैस खरीदेंगे, पहले पूरी दुनिया ने लगाया, बाद में सारी दुनिया वहां पहुंच गई खरीदने के लिए। बट देन इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने कभी भी सैंक्शन नहीं लगाया। इंडिया ने बोला नहीं यार, हम जैसा खरीद रहे हैं अपन वैसे ही खरीदेंगे। इनफैक्ट अब क्योंकि पूरी दुनिया खरीद नहीं रही थी तो उनको बेचना हम ही को था, तो हमने बोला यार दाम कम करो यार, तुम्हारा तो माल ही कोई नहीं खरीद रहा है, तुम्हारा माल तो कोई वैसे भी नहीं खरीद रहा है, हमने नहीं खरीदा तो तुम्हारे लिए और दिक्कत हो जाएगी। हमने कहा दाम कम करो भाई, तो इसलिए उन्होंने दाम कम करे, उन्होंने दाम कम करे तो हमने और ऑयल खरीद लिया उनसे। तो अब बह-, जैसे पहले क्या था, ईरान पहले नंबर पे आता था ऑयल के टर्म्स में, आज भी पहले नंबर पे है। दूसरे नंबर पे जो ऑयल जस्ट वन ऑयल एक्सपोर्ट्स जो बेसिकली इंडिया ऑयल इंपोर्ट करता है, उसमें सऊदी था, अब उस जगह पर रशिया आ चुका है और सऊदी जो है ये आ गया है थर्ड नंबर पे। तो इसको बोलते हैं मौके पर चौका मारना, आपने सुना होगा ये कहावत। तो ये आप आज आपको चरितार्थ होते हुए दिख रही है कि ये एक्चुअली मौके पर चौका है भाई। उनके पास, उनके पास बायर नहीं है, हम बायर हैं, हम कह रहे हैं यार तुम्हारे पास तो वैसे भी ग्राहक नहीं है, अब अपने को सस्ते में चाहिए भाई तो सस्ते में देना ही पड़ेगा तुम्हारे को, ठीक। चलिए, तो अब यहां पर अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, देखो यहां से ज्योग्राफी का सवाल बनता है, न्यूज current affairs की है, लेकिन यहीं से ज्योग्राफी का सवाल बनता है। कैसे? ये देखिए मिनरल्स से सवाल बनेगा यहां से ज्योग्राफी का। यहां पर देखिएगा, इस पर आइए आंसर दीजिएगा। तो बताइएगा यहां पर नहीं इराक नहीं है, इट्स ईरान, ठीक है। तो आंसर मेरे पास में क्या आ जाएगा? यस, हम 25 मिलियन बैरल, ढाई करोड़ बैरल बेसिकली ऑयल हम यहां पर लेते हैं, ठीक। तो आंसर निम्नलिखित में से कौन सा देश सर्वाधिक मात्रा में भारत को तेल का निर्यात करता है? यह आ जाएगा हमारे पास में correct option is number one Iran. Cool, let's move on to next one. Bharat तेल आयात के मामले में किस स्थान पर है? दुनिया में हम ऑयल किस नंबर पर हम दुनिया में ऑयल लेते हैं, आपको पता है? इंडिया जो है ये थर्ड बिगेस्ट कंट्री है जो कि तेल का निर्यात करती है। आप सोचिए हम डेली बेसिस के ऊपर ढाई करोड़ बैरल ऑयल, एक बैरल में लगभग लगभग 159 लीटर्स के आसपास तेल होता है। तो आप सोचिए हम लोग लगभग लगभग कितना, 250 करोड़ ये हो गया, लगभग 350 करोड़ लीटर तेल एक दिन में यूज कर लेते हैं इंडिया में। इतना तेल इस्तेमाल होता है एक दिन में। सोचिए एनवायरनमेंट की क्या हालत होती होगी, है। एंड बस उस लेवल पे, but we don't plant the trees. अगर प्लांटेशन भी हो जाए, if the government starts taking, भले वो प्लांटेशन टैक्स लगा दे कोई, दुनिया भर के तो टैक्स लगा ही रखे हैं, हमारे ऊपर तो 30% टैक्स लगा रखा है। <laughs> तो अगर मान लीजिए अगर प्लांटेशन टैक्स भी छोटा सा सेस भी आ जाए 0.5% का और दिखाई पड़े, हर महीने सरकार को एक रिपोर्ट रिलीज करे कि यार हमने इस महीने इतना area under the forested land हमने बढ़ा दिया है, इतना एरिया और बढ़ा दिया है, तो कितना बढ़िया चीजें हो जाएंगी। बहुत सारे एरिया आपने देखे होंगे जो खाली पड़े, ब्रिज के नीचे जमीन एकदम खाली पड़ी हुई है, उसमें कचरा पड़ा हुआ है, इतनी कचरे वाली लैंड्स को क्लियर किया गया है और इतने, इतने कचरे को रिसाइकल करा गया है और इतने फॉरेस्टेड लैंड को इंक्रीज करा गया है। अगर ऐसा डेटा हर महीने अगर पेपर में पब्लिश होने लगे, ऐसा नहीं किसी वेबसाइट में, पेपर में पब्लिश होने लगे, जैसे पार्टीज के बड़े-बड़े एड्स होते हैं ना, तो लोग भी मोटिवेट होंगे कि यार ये कितनी बढ़िया बात है, लोगों को पैसा देने में भी नहीं खलेगा पेड़ वेड़ के लिए, बिकॉज इवेंचुअली एवरीवन नोज, लेकिन कोई कर नहीं पाता है कुछ भी। आइए यहां पर देख रहे हैं अब एक गजब की बात, दुनिया में पहली बार ऐसा कुछ हो रहा है। आपको यहां पर देखिएगा एक एबनॉर्मल, एबनॉर्मल मतलब दिस इज नॉट नॉर्मल, ये आम संयोग नहीं है। इसका नाम सुनिएगा, टाइटेनोसॉरिड डायनासोर। देखो टाइटन का मतलब खुद में ही बहुत बड़ा, विशाल, ह्यूज होता है टाइटन का मतलब। और टाइटेनोसॉरिड डायनासोर, यार डायनासोर का अंडा मिला है और ये जो टाइटेनोसॉरिड डायनासोर है इसका अंडा जो मिला है ये कहां पर मिला है? मध्य प्रदेश के धार डिस्ट्रिक्ट में टाइटानोसॉरिड का अंडा मिला है। ऐसा नहीं है वो अंडा जीवित है अभी, वो पूरा खत्म हो चुका है, सड़ चुका है, बट देन इस अंडे के अंदर क्या होता है, ये अंडा और उसके अंदर एक और अंडा, ये होता है टाइटानोसॉरिड का अंडा। अब मैं आपको ये बता दूं, ये दुनिया में पहली बार ये खोज हुई है, ध्यान रखना, इसलिए कहां पर हुआ है? एमपी के धार डिस्ट्रिक्ट में। अब सुनना, टाइटानोसॉरिड कितने बड़े होते हैं, आप बताइए, आपका घर कितने मंजिल का है, बताओ आप रैंडम मेरे को बताओ, जनरल बताओ, आपका घर कितने मंजिल का है, कम ऑन। आपका घर होगा शायद, अ, एक मंजिल का नॉर्मली, और हो सकता है कई लोगों का दो मंजिल, ऑन एन एवरेज दो मंजिल का घर सबके पास में होगा, है ना। अब ये बताओ, अपने ती-, आपके मोहल्ले में कोई ना कोई घर ऐसा भी होगा, शायद आप ही का घर हो, तीन मंजिल का घर होगा, है ना। अब ये बताना, और अगर मान लीजिए शायद पूरे आपके लोकेलिटी में एक ऐसा घर होगा जो कि चार मंजिला घर होगा, राइट। टाइटानोसॉरस, टाइटानोसॉरस डायनासोर एक चार मंजिला घर के बराबर इतना बड़ा डायनासोर होते थे ये, इतने बड़े डायनासोर होते थे, चार मंजिला घर के बराबर के बड़े डायनासोर्स होते थे ये टाइटानोसॉरिड। अभी सोचिए कि ये कितने बड़े डायनासोर हो गए ये, राइट। तो समझिएगा, तो यार ये इतने बड़े डायनासोर्स हुआ करते थे टाइटानोसॉरिड, और अब ये इनका पहला इनका जीवाश्म हमको मिला है, तो इनको पढ़ने में बड़ी आसानी होगी कि ये कहाँ कहाँ हुआ करते थे। तो 40 से 50 फीट लंबे डायनासोर हुआ करते थे ये। आइए, तो ये अब तक के ब-, सबसे बड़े डायनासोर होते थे ये। सवाल आएगा आपसे, रिसेंटली बताइए किस राज्य में अनयूजुअल एग्स ऑफ डायनासोर्स, <laughs> मुझे ऐसा लग रहा है टाइट यहां पर, चलिए चलिए लिखिए आप, अनयूजुअल एज ऑफ डायनासोर जो है वो कहां पर डिस्कवर करा गया है। आपको हिंट ये भी दे रहा हूं कि इसी जगह पर हीरे की खान भी है, इसी राज्य में देश की सबसे बड़ी हीरे की खान है। तो ये आंसर आ जाएगा मध्य प्रदेश। यहीं पर पन्ना, पन्ना एक जगह है जहां पर हीरे की खान है, वो भी है। अच्छा देखिए, अब एक बिम्सटेक टेक्नोलॉजी ट्रांसफर फैसिलिटी आ गया है। इसका मतलब क्या होता है यार, अभी अभी कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, भारत की कैबिनेट ने। कैबिनेट का मतलब क्या होता है, देखो समझना, ये कई लोगों को कंफ्यूजन होता है कैबिनेट क्या है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स क्या है। बहुत आराम से सुनिएगा आप, बहुत अच्छे से। देखिए एक बात समझिएगा कि, अ, मैं यहाँ पर थोड़ा सा ना ऐसा गायब हो लेता हूँ थोड़ा सा, तो आपको बेहतर दिखाई पड़ेगा आपको उस समय। मैं इसको कहाँ गए, हम गायब हो जाते हैं। हाँ, अब देखना यार ये होता क्या है, ऐसे समझिएगा जैसे ये देखिए ये क्या है, ये पूरा का पूरा लोकसभा हो गया, समझ गए, लोकसभा हो गया मान लीजिए। अब इस लोकसभा में क्या हुआ, इस लोकसभा में क्या हुआ कि भाई यहां तो सारे लोग होंगे, यहां जो पार्टी जीती है वो भी होगी और जो पार्टी हारी है वो भी होगी। बोलो हाँ या ना, सही बात है। बताओ इस बार कौन सी पार्टी जीती है, इस बार सबसे बड़ी पार्टी कौन सी है जो जीती है, ये हो जाएगी बीजेपी की पार्टी, है ना, सही बात है। तो बीजेपी मान लो लोकसभा का एक सबसेट, माने लोकसभा में मान लो कितने साढ़े पांच सौ एमपी है, तो बीजेपी के मान लो तीन सौ एमपी जीते हैं, ठीक। अब क्या हुआ, क्या इन सारे एमपीज को मिन-, कोई पोर्टफोलियो मिलेगा, क्या इन सारे एमपीज को कोई मंत्रालय मिलेगा? नहीं यार।
देखो, तो जिनको मंत्रालय नहीं मिलता है उनको नॉर्मल एमपी बोलते हैं, यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और जिनको कोई ना कोई मंत्रालय दे दिया जाता है कि साहब आप, अ, स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री संभालिए, आप क्या करिए, आप आपको फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ में लगा दे रहे हैं, आपको फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर डेप्यूटी मिनिस्टर बना दे रहे हैं, ये सब। तो जिनको मंत्रालय मिलता है उनको बोलते हैं मिनिस्टर्स, ठीक है, उनको बोलते हैं। तो ये जो मंत्री नाम है ना, मंत्री, मंत्री का ना मतलब ये नहीं होता है, मिनिस्टर का मतलब ये नहीं होता है कि लोकसभा में बैठ रहा तो मंत्री हो गया, नहीं, मिनिस्टर का मतलब होता है उसके पास कोई ना कोई डिपार्टमेंट होना चाहिए, ठीक। तो अभी क्या हुआ, अब जब ऐसे सारे मिनिस्टर्स एक साथ आ जाते हैं तो हम उनको क्या बोलते हैं, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। तो ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स क्या होगा, ऐसा ग्रुप ऑफ एमपीज जिनके पास, सबके पास कोई ना कोई पोर्टफोलियो होगा। पोर्टफोलियो का मतलब समझ गए ना, कोई ना कोई चीज होगी जिसके ऊपर वो लोग रूल रेगुलेशन ऐसा मतलब, अ, एग्जीक्यूशन वगैरह देखेंगे। तो ये हो गया काउंसिल ऑफ, अ, मिनिस्टर्स हो गया, सीओएम बोलते हैं। अब देखिए इनमें से कुछ मंत्री ऐसे होंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट हो, जिनके पास पोर्टफोलियो होगा, जैसे को-, किसी के पास डिफेंस होगा एक के पास में, एक के पास में फाइनेंस होगा एक के पास में, एक के पास में होम होगा एक के पास में, राइट, इस तरीके से एक के पास में Railway होगा एक के पास में, एक के पास में ministry of housing and urban affairs होगा एक के पास में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, एक के पास में फॉरेन मिनिस्ट्री होगी, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट मंत्रालय है। तो जो यानी इसका भी एक सबसेट होता है, वो होता है कैबिनेट। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट मंत्रालय होते हैं ना, इनको बोलते हैं हम लोग कैबिनेट। समझ आ गया अच्छे से कि कैबिनेट क्या होता है? तो कैबिनेट बेसिकली एक सब पार्ट होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, ठीक। अब देखिए, तो आप ये समझ लीजिए पूरी सरकार जो चलती है ना, वो ये सबसे इन्फ्लुएंशियल मिनिस्टर्स होते हैं। अगर इन्होंने मंजूरी दे दी तो समझ लो सबने मंजूरी दे दी। तो अगर कोई भी चीज सा-, सरकार के अंदर कोई मंजूरी होनी है तो समझ लो कैबिनेट मंजूरी देगी। तो अभी क्या हुआ, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्ष में सेंट्रल कैबिनेट, अब जब मैं ये वर्ड इस्तेमाल करूंगा तो आपको इसका पूरा मतलब पता है कि सेंट्रल कैबिनेट होता क्या है, है ना, ठीक है। अब देखिएगा, तो यहां पर सेंट्रल कैबिनेट ने बोला है कि Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, इतनी भयंकर चीज ये है क्या, आपको ये समझा दूं। देखिए यहां पर बेसिकली ये लोग करेंगे, अभी समझा दूंगा, अभी इसको प्यार से हम लोग बिम्स्टेक बोल देते हैं। तो बिम्स्टेक में इन्होंने बोला है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर फैसिलिटी हम लोग करेंगे, इसके लिए एमओए हम लोगों ने कर दिया। इसका मतलब क्या है समझो। देखिए बे ऑफ बंगाल आपको पता है ना कहां पर है। अब बे ऑफ बंगाल के पास में स्टार्टिंग में क्या था, चार कंट्रीज। कौन कौन सी चार कंट्रीज? भारत ने, थाईलैंड ने, ध्यान से सुनिएगा, इंडिया ने, थाईलैंड ने, इंडिया ने, बांग्लादेश ने, थाईलैंड ने और श्रीलंका ने 1997 में सोचा कि यार देखो हम सारे लोग बे ऑफ बंगाल के पास में लाई करते हैं, सही है ना। इंडिया ने, बताइए इसमें से कौन सा, इसमें से कौन सा ऐसा फ्लैग है जो कि थाईलैंड का फ्लैग कौन सा है इसमें से, आप सामने देखिएगा और बताइएगा कौन सा थाईलैंड का फ्लैग है। तो इंडिया ने, बांग्लादेश ने, इंडिया ने, बांग्लादेश ने, श्रीलंका ने और थाईलैंड ने, श्रीलंका ने और थाईलैंड ने, इन चारों देशों ने 1997 में सोचा कि यार ऐसा करते हैं, आइए 1997 में सोचा कि यार ऐसा करते हैं, हम सब लोग आपस में एक बैंकॉक में, थाईलैंड में बैंकॉक है ना, हाँ जरूर जानते होंगे आप, तो बैंकॉक में एक डिक्लेरेशन दिया, बोले कि यार हम लोग ऐसा है, हम लोग एक अपना आपस में एक ग्रुप फॉर्म कर लेते हैं और एक दूसरे को खूब सपोर्ट किया जाएगा बढ़िया से। तो इसकी राजधानी हमने फाइनल कर दी कि यार ढाका में इसका हम लोग हेडक्वार्टर रखेंगे और एक दूसरे को खूब सपोर्ट किया जाएगा, एक दूसरे में हम लोग आपस में ट्रेड करेंगे। अब ट्रेड तो वैसे भी कर सकते हैं, तो बिम्स्टेक बनाने की क्या जरूरत है? इसमें क्या होता है, जैसे मान लो मैं यूएसए को, अगर जैसे यूएसए की मोटरसाइकिल है, यूएसए की मोटरसाइकिल इंडिया में आती है ना, तो मैं हंड्रेड परसेंट इंपोर्ट ड्यूटी लगाता हूं। फॉर एग्जाम्पल जब हार्ले डेविडसन इंडिया में आती है, हार्ले डेविडसन जब इंडिया में आती है तो मैं उसके ऊपर, अगर वो पांच लाख की हार्ले डेविडसन होती है तो उसके ऊपर पांच लाख रुपए का मैं टैक्स लगाता हूं। ये सच्चाई है, इसलिए हार्ले डेविडसन इंडिया में इतनी महंगी है, दस लाख की है। लेकिन अगर मान लो थाईलैंड या श्रीलंका से कोई बाइक बन के आएगी, तो क्योंकि हम लोग आपस के लोग हैं, हम लोग एक ग्रुप के लोग हैं, तो हम क्या करेंगे, ऐसा किया जाएगा कि आपके वहां इंपोर्ट ड्यूटी ना हम खाली फिफ्टी परसेंट लगाएंगे। तो हमने इंपोर्ट ड्यूटी कम कर दी ना, तो बेसिकली श्रीलंका का ज्यादा सामान अब भारत में आ सकता है ना। अब वो श्रीलंका पे डिपेंड करता है, अगर उनके माल में दम है, और मैंने तो इन टर्म्स ऑफ यूएस में इनसे टैक्स बहुत कम ले रहा हूं, तो फिर भाई वो अपना माल मेरे देश में बेच सकते हैं। इसी तरीके से भारत उनके वहां बेच सकता है। तो ये चार लोग साथ में आए थे और उन्होंने बनाया था बिम्स्टेक। नाम ऐसा क्यों पड़ा? Bay of Bengal initiative for ये आपका multi sectoral Bay of Bengal की, क्योंकि सारी कंट्रीज बे ऑफ बंगाल के आसपास की कंट्रीज थी ये, समझ गए। मल्टी सेक्टोरल माने एक सेक्टर में नहीं कि खाली एग्रीकल्चर में हो रहा है साहब, एग्रीकल्चर में भी करेंगे, कम्युनिकेशन में भी करेंगे, डिफेंस में भी करेंगे और सब में करेंगे। तो आज के टाइम पे कितने कंट्रीज हो गई हैं? आज के टाइम पे सात सदस्य हो गए हैं बिम्स्टेक में। इनका नाम क्या है? ध्यान से नाम सुनना, नाम बड़ा इंपॉर्टेंट होता है यार ये। तो यहां पर <laughs> बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार, थाईलैंड, इंडिया, नेपाल और श्रीलंका, ये सात है। ठीक, <coughs> क्लियर हो गया अच्छे से। तो ये इन देशों के आपस के संबंध को भी इंप्रूव करता है बिम्स्टेक। ठीक, चलिए, आप में से कितने लोगों ने हार्ले डेविडसन चलाई है? मैं गया था एक बार हार्ले डेविडसन लेने, मैंने सोचा यार बहुत हो गया यार, आज जा करके ना, आज तो पैसा खर्च करना है, नया नया नई नई तनख्वाह आई थी उस समय अकाउंट में, तो सोचा यार अब तो जा करके यार दो महीने से यार कुछ खर्च नहीं किया, आज जाके यार हार्ले डेविडसन खरीद के लाऊंगा। ये बात आज से तीन साल पहले की है। और एक बार बैठा और जैसे ही बैठा सोच लिया नहीं भाई नहीं खरीदनी है, क्योंकि वो बाइक इतनी ज़्यादा गर्म होती है, इतनी गर्म करती है, क्योंकि उसमें 900 सीसी का इंजन आपके दोनों पैरों के बीच में, आप अभी नहीं समझ पाए होंगे, दूसरे तरीके से समझाता हूं। आपने मारुति 800 का नाम सुना है? मारुति 800 में 750 सीसी का इंजन होता है और उसको भी एक हुड के अंदर बंद करके रखा जाता है अलॉन्ग विद द कूलेंट. अब सोचिए उससे ज्यादा बड़ा इंजन आपके दोनों पैरों के बीच में रख दिया जाए और जिसको सिर्फ हवा कूल कर रही है, तो कैसा लगेगा आपको? बस वैसे ही लगता है। तो गरम एरिया में ड्राइव करने के लिए वो गाड़ी नहीं है। चलिए आइए तो नेक्स्ट पर आते हैं, इस पर बताइएगा, बताइए यहां पर हम लोग क्या करेंगे। <coughs> हाँ तो इस पर देखते हैं, India has approved the memorandum of association for the establishment of technology transfer of किस रिलीजन, किस रीजनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए हमने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर, तो इसमें हम कर क्या रहे हैं, हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर रहे हैं कि भाई देखिए इंडिया में हम सोलर पावर की तरफ खूब जा रहे हैं, तो सोलर पावर का हम आपको भी, हम आपको काफ़ी हेल्प करेंगे सोलर पावर अपने वहाँ डेवलप करने में, जिससे आपकी इंडस्ट्री इंटर्न बेहतर हो जाएगी। तो इसको बोलते हैं technology transfer, right. Now so हमारे पास में क्या आ जाएगा, the correct answer for this one will be BIMSTEC. ठीक, आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। बिम्स्टेक का मुख्यालय कहां पर है, जल्दी से बता देंगे सारे के सारे लोग। बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर हमारे वहां किस जगह पर आएगा, it will be in Dhaka, Bangladesh के ढाका में। अब देखिए कल एक और बढ़िया सा रिकॉर्ड आया, तो हमारे जो गोल्डन बॉय है, बताइए गोल्डन बॉय ऑफ इंडिया का नाम बताइए, सब लोग बोलेंगे गोल्डन बॉय ऑफ इंडिया का नाम बताइए क्या है, who is the golden boy of India. तो गोल्डन बॉय ऑफ इंडिया साहब हैं इस समय हमारे, इस समय क्या मतलब तो बनी चुके हैं गोल्डन बॉय ऑफ इंडिया, ये है mister Neeraj Chopra, right. Golden boy of India का नाम क्या है, नीरज चोपड़ा। तो अब नीरज चोपड़ा की अगर मैं बात करूं, तो नीरज चोपड़ा की अगर मैं बात करूंगा तो ये बताइए इन्होंने क्या किया, नीरज चोपड़ा ने अपना खुद का रिकॉर्ड तोड़ा और अभी एक और सिल्वर मेडल जीता है इन्होंने। देखिएगा नीरज चोपड़ा ने क्या किया, अभी ये गेम चल रहे थे पावो नूरमी गेम्स, ये गेम चल रहे थे, तो ये फिनलैंड में चल रहे हैं ये, और इन्होंने अपने करियर में अभी तक क्या करा, इनका अभी तक इन्होंने 89.30 मीटर का सर्वश्रेष्ठ थ्रो दिया इन्होंने। आज तक इन्होंने खुद में इतना बड़ा थ्रो नहीं दिया था, जो जैवलिन थ्रो, भाला फेंक में से, भाला फेंक प्रतिस्पर्धा में ये पार्टिसिपेट करते हैं, इन्होंने अभी ओलंपिक्स में, टोक्यो ओलंपिक्स में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीत करके आई है, इसीलिए इनको गोल्डन बॉय ऑफ इंडिया हम बोलते हैं। अभी तक इन्होंने खुद का रिकॉर्ड इनका 88.07 मीटर था, इनका नया रिकॉर्ड खुद का नेशनल रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा, और ऐसा करने के इन्होंने इतनी दूर फेंका कि इन्होंने रजत पदक माने कि सिल्वर सेकंड स्थान इन्होंने प्राप्त किया इन पावो नूरमी गेम्स में। तो पावो नूरमी गेम्स में इन्होंने रजत पदक यानी कि सेकंड पोजीशन इन्होंने हासिल करी, समझ गए, और टूर्नामेंट में सिल्वर मेडल इन्होंने हासिल किया हुआ है। अच्छा एक और चीज समझिएगा आप यार, जो व्यक्ति जीता, अच्छा मैं आपको ये भी बता दूं, इनकी उम्र भी आप ही के बराबर ही है, देख रहे हैं ये आपकी बराबर के ही उम्र के हैं नीरज चोपड़ा। तो ऐसा देखने में लगता होगा ना यार, बता यार ये भी हमारे बराबर है यार, और हम, हम कहाँ ये कहाँ। तो इन्होंने देखिए, अगर कोई, मैं आपको बताता हूँ, सबसे ज्यादा मेहनत अगर कोई कर सकता है ना, जिसको मैंने सामने देखा है, तो ये एथलीट्स हैं। एथलीट्स का क्या होता है, चाहे कैसा भी हो, जाड़ा गर्मी बरसात, मौसम कैसा भी हो, उनकी कंडीशन कैसी भी हो, उनकी इमोशनल कंडीशन कैसी भी हो, उनकी फिजिकल कंडीशन कैसी भी हो, अनलेस और अंटिल उनको बिल्कुल ही इंजरी नहीं हो जाएगी, वो अगर उनको फील्ड पर जाना है तो उनको फील्ड पर जाना है, रिगार्डलेस कि चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए, उनको फील्ड पर जाना है। वो उनके लिए एक ऐसा रिचुअल है जिसको वो ब्रेक कर ही नहीं सकते। मैंने एथलीट से ज्यादा डिटरमिन्ड लोग कभी नहीं देखे। मेरा बड़ा मन है कि मैं कभी किसी एथलीट से इंटरव्यू कराऊं आपका, और, अ, मैं कई सारे एथलीट से मिला भी हूं, तो आप उनसे आपसे एक बार बात करवाऊं और आप उनसे प्रश्न पूछे, वो आपको सामने बताएं कि कैसे वो इतने डिटरमिन्ड रहते हैं। क्योंकि यार कंसिस्टेंसी की भी एक सीमा होती है और वो लोग कंसिस्टेंसी की नई सीमा हर बार इजाद करते हैं, चाहे कुछ भी हो। अगर उन्हें 5 बजे फील्ड पे पहुंचना है ना, तो चाहे भयंकर सर्दी हो, वो 5 बजे फील्ड पे पहुंच जाएंगे। अगर किसी दिन बरसात हो रही है तो वो 5 बजे फील्ड पे ना जाकर के वो उसका कुछ ऑल्टरनेटिव निकाल लेंगे कि, लेकिन 5 बजे उनकी ट्रेनिंग वो अपनी शुरू कर देंगे। इतने ज्यादा पंक्चुअल होते हैं और इतने डिसिप्लिन्ड होते हैं एथलीट्स। और यही देखिए, इसीलिए हमारी और आपकी उम्र में ये इनको दुनिया में ख्याति प्राप्त है और अपने को तो पड़ोस वाले अंकल भी नहीं जानते, है ना। जानते भी हैं तो <laughs> अभी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो बेटा, हैं? कुछ और कर लो, टीसीएस में अप्लाई कर दो, नहीं तो बीएड कर लो। तो इस तरीके से जानते हैं हमको। तो जैसा एफर्ट वैसा रिवॉर्ड, जैसा संघर्ष वैसी सफलता। चलिए आइए, अच्छा देखिए, तो दुनिया में इस समय, अच्छा किसने गोल्डन गोल्ड, अ, किसको मिला? ओलिवर, अ, हेलैंडर, इनको गोल्ड मेडल मिला। इन्होंने नीरज चोपड़ा से मात्र 0.53 मीटर आगे अपना भाला फेंका था, माने 50 सेंटीमीटर आगे, इतना आगे। सोचो यार, हम बोलते हैं ना यार, अरे इतना सही तो है। जैसे आपने देखा होगा एग्जाम देने के बाद हम बोलते हैं बिना पढ़े गए थे, फिर भी पता है सर, मेरे कई साल सर बिना पढ़े गए थे इस बार और 68 अटेम्प्ट करके आया हूं, वो भी सही सही। अब आप समझिए 68 से 70 पहुंचना, 70 से 75, 75 से 80, 80 से 90, 90, 95 और 95 से 98 अटेम्प्ट्स तक पहुंचने में सारी कहानी होती है। आप सोचिए यहां फर्स्ट पोजीशन और सेकंड पोजीशन की, जिसको गोल्ड मिला और जिसको सिल्वर मिला, इतना अंतर है, 50 सेंटीमीटर इतना होता है यार खाली। अगर इतना और आगे फेंका होता तो इन्हें गोल्ड मेडल मिल गया होता। ये इतना सा अंतर होता है। चलिए नेक्स्ट पर आ रहे हैं, आप सवाल पर आएंगे। हाँ, तो पावो पावो नूरमी गेम्स की अगर मैं बात करूंगा तो ये किस कंट्री ने ऑर्गेनाइज किया है, बताइएगा। शाबाश। तो ये नॉर्वे ने किया है, स्वीडन ने किया है, फिनलैंड ने किया है या फिर कनाडा ने किया है। इनमें से किस इनमें से किस कंट्री ने इनमें से किस कंट्री ने पावो नूरमी गेम्स, अ, शुरुआत करी है? तो ये आंसर मेरा आ जाएगा, इन्होंने फिनलैंड ने कराया, राइट। शाबाश यार, वेरी गुड यार, बहुत बढ़िया बात है। आइए और आगे आते हैं। तो यहां पर आएंगे हम लोग। पावो नूरमी गेम्स 2022 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण जीता है, रजत जीता है, कांस्य जीता है या कोई नहीं जीता है इनमें से? Answers please.
शाबाश यार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अरे निका कहना है सर स्पोर्ट्स में इतने का बहुत फर्क पड़ता है। मैडम इतना फर्क खाली स्पोर्ट्स में नहीं पड़ता, इतना फर्क ना जीवन की हर चीज़ में पड़ता है। मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ, जब SSC का रिजल्ट निकलता है ना तो बड़ी सी पीडीएफ निकलती है, आपने देखा होगा, है ना। मैं आपको बताता हूँ, जब मेरा रिजल्ट आया था मेरे मार्क्स थे 170 आउट ऑफ 200। उस समय नॉर्मलाइजेशन चलता नहीं था, तो ये मेरा रॉ स्कोर आया था। और मेरी ऑल इंडिया रैंक जो आई थी उस समय, मेरी ऑल इंडिया रैंक थी 1511, ठीक, ये मेरी ऑल इंडिया रैंक थी जब SSC का रिजल्ट आया था। 1511 नहीं, सॉरी, मेरा, अ, ऑल इंडिया रैंक थी 1093। मेरा एक दोस्त था, उसका नाम था पोषण। पोषण के नंबर थे 172.5। पोषण की रैंक कितनी थी? पोषण की रैंक थी इसी एग्जाम में 678। अब आप समझिए, ढाई नंबर का अंतर। मेरी ऑल इंडिया रैंक आई थी 14 लाख बच्चों में 1093। मैं SSC सीजीएल एग्जाम की बात कर रहा हूं, मैं 2016 एग्जाम, मैं दो हज़ार SSC सीजीएल 2016 क्वालिफाइड हूं, मैं 2016 की आपसे बात कर रहा हूं। सोचिए, एक सवाल है ये, आधा नंबर मेरे गलत होने का और दो नंबर अगर मैं उसको सही कर लेता तो, यानी एक सवाल से 400 रैंक ऊपर हो गया। जब फाइनल रैंक आई, जब मेंस भी हो गया, फाइनल रैंक आई, तो मेरी फाइनल रैंक आई कितनी? लगभग 1578 के आसपास। उसकी फाइनल रैंक आई लगभग 1200 समथिंग के आसपास। ऑल इंडिया रैंक 1500। सन 2015 तक क्या होता था जानते हैं? सन 2014 तक 3000 रैंक तक भी एक्साइज इंस्पेक्टर मिल जाता था। मेरे टाइम पर क्या हुआ, 1400 पे ही ऑफिसर पोस्ट जो थी वो ओवर हुई और मेरे को मिला ऑडिटर। और एक सवाल के डिफरेंस पर इस व्यक्ति को जो था, सबकी अपनी अपनी मेहनत है, इनको मिला था एक्साइज इंस्पेक्टर और एक सवाल का अंतर था खाली। तो ये इतना क्लोज कंपटीशन होता है। जब आप अभी कंपटीशन में जब आप जाओगे तब आप देखोगे इतनी, जब फाइनल रैंक बनती है ना, तो इतने इतने से मार्जिन के ऊपर पूरी पूरी पोजीशंस चली जाती हैं, तो इतनी क्लोज होती है। इसीलिए जो एक ही तरीका होता है इसको सही करने का, अपनी तैयारी का लेवल इतना गॉड लेवल रखिए, इतना गॉड लेवल रखिए कि आपको कोई बीटी ना कर पाए। तो जो लोग अक्सर मुझसे कहते हैं सर पॉइंट फाइव से मेरा रह गया, सर पता है पॉइंट टू फाइव से मेरा कट ऑफ रह गया, बहुत दुखी हूं सर, फ्रस्ट्रेट हो गया हूं, मन कर रहा है पढ़ाई छोड़ दूं। तो भाई अगर आप पॉइंट टू फाइव से अगर आप निकाल भी लेते तो अब भी ना आप आउट ही हो जाते। तो ये कोई अच्छा नंबर स्कोर नहीं है पॉइंट फाइव पॉइंट, आप बीस बीस पच्चीस पच्चीस तीस तीस नंबर से कट ऑफ क्लियर करिए तो अब आप सेलेक्ट हो पाएंगे बढ़िया लेवल पे। चलिए, तो कौन सा मेडल पावो नूरमी गेम्स ने नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? तो ये सिल्वर मेडल जीता है। क्लियर हो गया सबको, डाउट नहीं ना कोई किसी को भी। चलिए, और सर आप अभी वो जॉब भी कर रहे हो? <laughs> वो जॉब मैं गया था पहले दिन और मैंने दो घंटे में ऑफिस में बैठा था और मैंने डे वन का, मैं शायद सबसे छोटा सरकारी अफसर होऊंगा जिसने सबसे छोटी नौकरी करी है। मैंने दो घंटे सरकारी नौकरी करी है, मैंने दो घंटे बाद रिजाइन दे दिया था कि मेरे को लगा यार this is not my calling, यहाँ पर नहीं करने का है, कुछ और करेंगे अपन लाइफ में। क्योंकि उसमें टीचिंग करता था 2012 से, तो मेरे को इसमें मजा आता था, तो फिर मैं यही करने लगा, पहले से यही कर रहा था।
चलिए आइए रैपिड फायर खेलते हैं। तैयार हो? बोलो रैपिड फायर के लिए तैयार? बोलिए हाँ। रैपिड फायर के लिए तैयार? बोलो हाँ तैयार, एकदम जबरदस्त तरीके से। चलो अब देखो, तो शुरू करते हैं हम लोग यहां पर रैपिड फायर की कहानी। <coughs> जल्दी से बोलोगे। सबसे पहली बात आप मुझे बताइए कि यहां पर क्या होगा पहला हमारा आंसर, किस कंट्री ने Gandhi King scholarly exchange initiative launch किया? तेजी से करेंगे, आंसर मेरा आ जाएगा यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। सिर्फ मैं तीन बार रिपीट करूंगा, सिर्फ तीन बार, और आपको तीन बार के अंदर आंसर देना है। अमेरिकन गांधी किसको बोला जाता है? हिंट दे रहा हूं, किंग से रिलेटेड कुछ नाम है। दूसरी बार बोल रहा हूं, अमेरिकन गांधी किसको बोला जाता है? तीसरी बार, अमेरिकन गांधी किसको बोला जाता है? Come on answer please guys. तो अमेरिकन गांधी बोलते हैं मार्टिन लूथर किंग को बोलते हैं। मार्टिन लूथर किंग को बोला जाता है अमेरिकन गांधी। आपको बड़ा नाम लिखने में समस्या है, आप सिर्फ लिख दीजिए, आप इनिशियल्स लिख दीजिए, मेरे को चलेगा। अग्निपथ स्कीम किससे रिलेटेड है? अग्निपथ स्कीम आर्मी धोखे से भी मत बोल देना, डिफेंस से रिलेटेड है। अग्निपथ स्कीम जो है वो डिफेंस से रिलेटेड है, क्योंकि आर्मी, नेवी और मिलिट्री तीनों में ही अग्निपथ के थ्रू अब एंट्री होगी। जो रूट, जो यूथ ज्वाइन कर रहे हैं अग्निपथ स्कीम के थ्रू डिफेंस सेक्टर को, इनको क्या बोला जाएगा? शाबाश, इनको क्या नाम दिया जाएगा? इनको क्या नाम दिया जाएगा? आंसर्स यस, तो इनको जो नाम दिया जाएगा इट विल बी अग्निवीर का नाम दिया जाएगा इनको। शाबाश यार, वेरी गुड, बिल्कुल सही बात है आपका, बिल्कुल सही जवाब है आपका। इनका नाम होगा अग्निवीर, ठीक, they will be called as Agniveer. Nice, आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। Up to what age youth will be included in the Agnipath scheme? किस एज तक की यूथ को इंक्लूड किया जाएगा अग्निपथ स्कीम में? लास्ट एज क्या है? साढ़े सत्रह साल है। किस एज तक की एंड बताइए, इक्कीस साल है, बाईस साल है, तेईस साल है। तो अग्निपथ स्कीम में किस एज तक की इंक्लूड किया जाएगा? आंसर्स 21 ईयर तक की। कौन सी कंट्री ने लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ ऑयल देती है इंडिया को? कौन सी country biggest exporter of oil है इंडिया के लिए? शाबाश, तेजी से यार, ये Iran biggest exporter of oil है for India. Rank of India बताइए वर्ल्ड में in terms of oil import. Bharat import जो ऑयल आयात करता है उसमें कितना निर्यात करता है, क्या रैंक है भारत की? भारत दुनिया का third biggest importer of oil है, third biggest importer of oil है। एबनॉर्मल डायनासोर के एग किस कहां पाए गए हैं? मध्य प्रदेश में पाए गए हैं। क्या यहां तक की सारी बात एकदम बढ़िया से क्लियर है? कोई डाउट नहीं किसी भी तरीके का, राइट? चलिए बढ़िया बात है। बताइए बिम्स्टेक कब स्टैब्लिश हुआ था? छोड़ो, हेडक्वार्टर्स ऑफ बिम्स्टेक कहां पर है? Bay of Bengal initiative for multi sectoral trade and economic cooperation, BIMSTEC के हेडक्वार्टर्स कहां पर एसोसिएटेड है, कहां पर लोकेटेड है बिम्स्टेक के हेडक्वार्टर्स? शाबाश, तो बिम्स्टेक के हेडक्वार्टर्स बांग्लादेश के ढाका में है। कहां पर है? बांग्लादेश के ढाका में इनके हेडक्वार्टर्स हैं। वेरी गुड यार, बांग्लादेश का ढाका प्रांत, ढाका बेसिकली बांग्लादेश की कैपिटल वहां पर है। कितनी कंट्रीज आज के टाइम पे मेंबर्स हैं? जितने बिम्स्टेक में शब्द है ना उतने ही।
एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, तो सात यहां पर मेंबर्स हैं आज के टाइम पे। फाउंडिंग मेंबर्स कितने थे? चार इसके फाउंडिंग मेंबर्स थे। यहां तक की बात समझ आ गई। कौन सी country Paavo Nurmi games organise कर रही है? फिनलैंड ऑर्गेनाइज कर रही है। पूरा एक रिवीजन कर रहे हैं हम लोग आज की न्यूज का। नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है इसमें? नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल जीता है इसमें। नीरज चोपड़ा ने नया नेशनल रिकॉर्ड करा, कितने मीटर्स का? 89.3 मीटर्स का नेशनल रिकॉर्ड इन्होंने यहां पर बनाया है, राइट। बहुत बढ़िया, एकदम बढ़िया से क्लास क्लियर है, कोई समस्या नहीं ना किसी भी तरीके की, शाबाश, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, अब इसके आगे की बात करते हैं हम लोग। यहां तक सबको क्लियर है, कोई डाउट नहीं कैसा भी, वेरी गुड। आइए, अच्छा चलिए, तो अब ये क्या हो गया भाई, एकदम हम ऐसा अटक कैसे गए, गायब हो गए, ठीक है। चलिए तो आप देखिएगा यार, कहानी हम लोग शुरू कर रहे हैं। आपको ये बता दें, अब हम लोग अपनी आज की क्लास हमारी हुई समाप्त। आप में से सारे लोग जो हैं, कई सारे लोग थोड़ा सा धीमे धीमे आते हैं, आप लोग स्टार्टिंग की बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मिस कर देते हो। ये क्लास डेली सुबह छह बजे होती है करंट अफेयर्स की, तो शार्प एट टाइम आया करिए। अच्छा, इसके बाद आप हमसे कब मिल रहे हैं? इसके बाद हम लोग मिल रहे हैं साढ़े सात बजे अनअकैडमी पर फ्री स्पेशल क्लास है, जिसको हम बोलते हैं अभ्यास सेशन। इसमें तुरंत का तुरंत देखिए, इसमें चैट पे आपको लिंक दिख रहा है, ऊपर देखो चैट आपको दिख रहा है, चैट चैट सेशन में आपको देखो एक लिंक दिख रहा है, है? इस लिंक पे क्लिक करेंगे, जो लोग पहली बार इस अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर आएंगे, ये एक फ्री क्लास होती है और इसमें हम लोग क्या करते हैं, ये प्रैक्टिस क्लास होती है, बहुत अच्छी होती है, एग्जाम लेवल आप इसमें शॉर्टकट वगैरह सब सीखते हैं। और इसी के साथ एक और बात बता दूं, इसमें हम लोग पोल्स लेते हैं, लीडर बोर्ड होते हैं, माने प्रॉपर रैंक वगैरह आएगी आपकी, रैंक निकलेगी कि आपकी रैंक कितनी है, first second third fourth fifth out of जितने भी स्टूडेंट्स कर रहे होते हैं, सौ दो सौ पाँच सौ हज़ार जो भी है। तो आप देखिएगा, तो यार ये साढ़े सात पे होगी, अभी हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, इसके तुरंत बाद आधे घंटे का आपके पास समय है, मजे कर लीजिए। इस जो लोग पहली बार आएंगे उनसे एक फ्री अनलॉक कोड पूछेगा, फ्री अनलॉक कोड पूछेगा उनसे। ये देखिए, ये है अनलॉक कोड LAB lab, ठीक। और टाइम क्या है क्लास का? सुबह साढ़े सात बजे होती है, डेली का डेली। तो अभी आप उसको चैट सेशन पे क्लिक करके आप उसको एक्सेस कर लीजिए, एनरोल कर लीजिए अपने आप को, फिर मिलेंगे शार्प एट साढ़े सात। देखो लेट मत होना, मजा तभी आती है जब एकदम आप टाइम पर शुरू करिए, तो लेट मत होइएगा, साढ़े सात पर ही शार्प आप अवेलेबल रहिएगा, नहीं तो आप फिर रैंक में पीछे हो जाते हैं, क्योंकि हमारा लीडर बोर्ड तो आपने जितने ज्यादा सही जवाब दिए उसी हिसाब से देगा, है ना। ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। क्लियर? आइए, शाबाश। और बाकी यार जिस जो भी हमारा टेलीग्राम है वो ये है, तो जो आपको इस करंट अफेयर्स की क्लास की पीडीएफ है वो आपको इसके ऊपर मिलेगी। तो करंट अफेयर्स की जो पीडीएफ है, क्या बात है स्वाति, बहुत बढ़िया। हाँ जी, आप बीएड कर रहे हैं, देखिए ये जो क्लास है ना, आप बीएड से लेके किसी भी चीज के लिए देख सकते हैं, क्योंकि मेरा करंट अफेयर्स हर चीज में जितना वन डे एग्जाम है आपका, स्टेट लेवल से लेके इवन आप सिविल सर्विसेज तक की, आपको हर एक एग्जाम में आपको यहीं से ही मिलेंगे करंट अफेयर्स, बहुत रिलेवेंट करंट अफेयर्स रहते हैं ये। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसी के ऊपर आपको सारी चीजें, सारी जो भी पीडीएफ वगैरह है यहीं पर आपको मिलेगी, ठीक है।
चलो, और आ, हाँ जी चलिए, हाँ सारी क्लासेस सारी होंगी, कोई भी क्लास हटेगी नहीं यार, वो तबीयत तबीयत सब ठीक है, चलता रहेगा वो सब तो यार, वो डेली का हिसाब किताब है, मतलब उसमें कुछ नया थोड़ी ना है। तबीयत अपनी, अब वो अगर तबीयत नहीं अपना हट रही है तो फिर हम अपने रास्ते से क्यों हटे भाई, है बात की नहीं। जो हमने सोचा हुआ है, जो हम लोगों ने सोचा हुआ है, डिसाइड करा हुआ है कि नब्बे दिन तक की यार एकदम बेहतरीन तरीके से मेहनत होगी तो वो करी जाएगी, वो क्यों उसमें क्या इधर उधर का कहानी रखी जाएगी, ठीक। और जितने भी लोग यार अनअकैडमी में किसी भी, ये सारे जितने भी इनमें से किसी भी कैटेगरी में आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए, आप में से जो भी लोग हैं कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए जिस भी चीज़ में आप अनअकैडमी पे आप चाह रहे हैं कंप्लीट पूरा पूरा सिलेबस आप डिटेल में पढ़ें टीचर द्वारा, क्या कि आपको इधर उधर भटकना ना पड़े सिलेबस के लिए, ऐसा ना हो कि आप पूरे साल भर पढ़ें और आपका सिलेबस ही ना कंप्लीट हुआ हो, आप आधा ही सिलेबस पढ़ रहे हो, तो इसके लिए आप अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। प्लस आइकॉनिक ये सारे फीचर्स आपके लिए लिखे हुए हैं, आप आराम से सारी बात देख सकते हैं। और ये इसके सब्सक्रिप्शन हैं, बारह महीने या चौबीस महीने, इन दोनों में से ही कोई आप एक लेंगे। और जो डिस्काउंट डिस्काउंट है ये आपका special discount code L A B lab, इसके थ्रू आपको मैक्सिमम डिस्काउंट जो भी आपका है वो अवेलेबल रहता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अभ्यास में मिलते हैं यार, बाय करेंगे। जो लोग अभ्यास को ज्वाइन करना चाहते हैं ऐप के थ्रू, तो आप अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करेंगे, वहां पर आप जाकर के मेरे को सर्च करेंगे, गोल सर्च करेंगे SSC, वहां मुझे सर्च करेंगे अमन श्रीवास्तव, फिर स्पेशल क्लास में जाएंगे, इसमें प्लस पे जाएंगे, सी ऑल पे करेंगे, फिर यहाँ फिल्टर लगाएंगे स्पेशल क्लास का, अपकमिंग का, और मैं एनरोल कर लेंगे मेरी क्लास में। इसको अनलॉक करने का कोड है एल ए बी लैब, ठीक है। चलिए bye bye, tata, take care, all the best. This is my book, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में इसका, जिनको भी जीए की किताब लेनी हो यार, वो डिस्क्रिप्शन नीचे ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में जीए की बुक का मेरा लिंक पड़ा हुआ है, ठीक। Bye bye.